विश्वं दर्पण दृश्यमान नगरी तुल्यम निजांतर्गतं पश्यनात्मनि माया बहिर्बोधभूतं यथा निद्रया या साक्षात् कुरुते प्रबोध समये आत्मानं एवाद्वयं तस्मै श्री गुरुमूर्तये नमः। इदं श्री दक्षिणामूर्तये ओम। इस वीडियो में आगे है ना, हम बता रहे थे, अभी वो श्लोक थोड़ा पूरा नहीं हुआ है। हम क्या बता रहे थे? ब्रह्म वेद ब्रह्मैव भवति। मुंडकोपनिषद तीन दो नौ। जो ब्रह्म ब्रह्मवेत्ता होता है वो ब्रह्मवे ब्रह्म भी होता है। ये बहुत लोगों को नहीं समझ में आती है, है ना। बड़े बड़े विद्वानों को भी नहीं समझ आता कि जो ब्रह्मवेत्ता है, जो ब्रह्म को जानता है ब्रह्म कैसे होता है। स्वामी अखंडानंद जी है ना बताते थे, काशी में एक दिन अद्वैत Vedant का शास्त्रार्थ चल रहा था। वहाँ पर एक बहुत बड़े संस्कृत के व्याकरणाचार्य, मतलब ग्रामेरियन, बहुत बड़े व्याकरण के व्याकरणाचार्य थे उस जमाने में वो। उस वक्त उनकी आयु नब्बे वर्ष की रही होगी। वो भी शास्त्र, और उस समय शास्त्रार्थ का विषय था ब्रह्मवेद ब्रह्मैव भवति। अब वे व्याकरणाचार्य पंडित जी भी उसी उसी शास्त्रार्थ में श्रोता के रूप में बैठे थे, सुन रहे थे। तो ब्रह्मवेद ब्रह्मो भवति। अब ये व्याकरणाचार्य जो पंडित जी थे, हैं, बार बार बीच में कहें कि हम भी बोलेंगे, है ना। वो जोर से चिल्लाए क्या, मया किंचित प्रोच्यते श्रूयताम श्रूयताम अवधीयताम। <laughs> नब्बे वर्ष की आयु में ऐसा कहकर चिल्लाए तो लोग बोले पंडित जी ये व्याकरण का शास्त्रार्थ नहीं है, ये अद्वैत Vedant का शास्त्रार्थ है। वे बोले नहीं हम भी बोलेंगे। खड़े हो गए तो बोला ठीक है बोलो। पंडित जी बोले, उन्होंने एक लॉजिक दिया क्या, यो ही गर्भ गर्दभम वेत्ति सा गर्दभो न भवति <laughs> कथमंतरम ही ब्रह्मविद ब्रह्मैव भवति। यानी जो गधे को जानता है वो गधा नहीं हो जाता। उन्होंने बोला ठीक है, तो जो ब्रह्म को जानता है वो ब्रह्म कैसे हो सकता है? ठीक है, उस समय वहां पर काशी के बहुत बड़े विद्वान राजेश्वर शास्त्री बैठे थे, उनको बहुत बुरा लगा। वे ही उस समय पंडितों के अध्यक्ष थे वहाँ पे। तो वो बोले आप वैयाकरण हैं, आप वेदांतियों की सभा में ना बोले तो अच्छा है। उन्होंने बोला विशेषता सर्वविदाम समाजे विभूषणम मौनम अपंडितानाम। ज्ञानियों के समाज में इस विषय को न समझने वाला अपंडित न बोले, मौन रहे तो उसमें उसकी शोभा है। लेकिन पंडित जी लड़ गए, बोले मैं ठीक बोलता हूँ। तो राजेश्वर शास्त्री जी ने उन पंडित जी को का नाम महासभा से काट दिया उनका। अब स्वामी अखंडानंद जी बताते थे, अब उनको अगली सभाओं में बैठने की अनुमति न होने के कारण उनको दक्षिणा आदि जो धन प्राप्त होता था बंद हो गया। तो एक दिन वो पंडित जी स्वामी अखंडानंद जी के पास आए, बोले आप राजेश्वर शास्त्री जी से कहकर दोबारा नाम लिखवा दिए। अरे हमसे उस दिन गलती हो गई थी। तो क्या हुआ, ब्रह्म Veda ब्रह्मैव भवति, ब्रह्मवेत्ता ही ब्रह्म होता है। इसका अर्थ होता है कि ब्रह्मत्वेन माने ब्रह्म रूप से आत्मा का ही ज्ञान होता है। यदि हम ही ब्रह्म न होते पहले से ही तो ब्रह्म को जानने पर ब्रह्म हम नहीं न होते ना। हम वही हों तभी तो जानने पर हम वही हो सकते हैं। ब्रह्मविद आपनोति परम, तैत्तिरीय Upnishad दो एक, तैत्तिरीय Upnishad भी बोल रहा ब्रह्मविद आपनोति परम, मतलब जो ब्रह्म को जानता है उसको परम तत्व की प्राप्ति होती है। छांदोग्य Upnishad बोल रहा है क्या, तरति शोकम आत्मविद, जो आत्मा को जानता है वो शोक से पार हो जाता है। इसका अर्थ है आप शोक से परे हो। हम्म, शोक पहले नहीं था, अभी है और आगे भी नहीं रहेगा। जैसे मधुमक्खी या चींटी आई और काटने लगी, है ना, काटने लगी, अब दुख देने लगा, लगा दुख देता नहीं, दुख ऐसा है प्रतीत हो रहा है, हैं? अब चींटी काटने का आपको दुख लगा तो दुख आप प्रतीत हुआ ना आपको, आप डर गए। तो अपने स्वरूप में न शोक नाम की कोई चीज नहीं है। आप जान गए कि मैं तो शीशे का बना हूं, तो ये मधुमक्खियां चींटियां अपनी डंक नहीं गड़ा पाएंगी, इन उनके तो डंक ही टूट जाएंगे। इसलिए बृहदारण्यक Upnishad में कहता है अभयम वै जनक प्राप्तोसि, बृहदारण्यक Upnishad चार दो चार, हम्म, अभयम वै जनक प्राप्तोसि, हे जनक तुमने ब्रह्म को जान लिया और जानते ही तुमको अभयपद, अभय पद की प्राप्ति हो गई। इसका अर्थ है कि आत्मा अभय है। फिर अगेन बृहदारण्यक Upnishad में आया है द्वितीयाद्वय भयम भवति, बृहदारण्यक दूसरे से भय होता है ना, जब दो होंगे तो भय होगा दूसरे से। यहाँ तो आत्मा के सिवा कुछ है ही नहीं है, तो कहाँ किसका भय? मतलब तद पश्यत तद अभवत तदासीत, उसको देखा वही हो गया क्योंकि वही था। ठीक है, अब 109 श्लोक कौन सा? योगवासिष्ठ-सार का 109। विचारेण परिज्ञातस्व भायस्सो, है, विचारेण परित्या परिज्ञातस्य भावस्यो दितात्मनः अनुकंप्याः भवन्ति ब्रह्मा विष्णु शिवादयः। जिसने आत्मविचार द्वारा अपने आप को ब्रह्म रूप से जान लिया तो उसका जीवत्व ही कट गया। उसके लिए तो ब्रह्मा विष्णु और शिव अपने ही स्वरूप हो गए, वे अपने से पृथक रहे नहीं। ठीक है, इसके बाद 110 श्लोक वन, वन वन जीरो क्या है? किम इदम विश्वम अखिलम किम श्याम अहमिति स्वयं विचार विचार निरतस्येतद सदैव भवेज्जे, भवेत जगत। मतलब जो व्यक्ति निरंतर आत्मविचार विवेक करता रहता है कि मैं कौन हूँ, मेरा असली स्वरूप क्या है और ये बाहर जो जगत दिखाई दे रहा है वो क्या और कैसे बना, उसके लिए अंत में ये जगत मिथ्या एवं असत ही सिद्ध होता है। इस विषय को तत्वमसि महावाक्य से समझते हैं। कैसे? तत्वमसि महावाक्य में तत् और त्वम दो पदों का समन्वय है। तत् माने सत, श्रुति कहती है यत तत् तत् सत, यत सत तत् तत्, है ना। अर्थात जो तत् है वही सत है और जो सत है वही तत् है। हम्म तत् माने ईश्वर का शोधित रूप ब्रह्म है। हम्म और त्वम माने अहम का शोधित स्वरूप माने शुद्ध साक्षी। तो प्रत्येक व्यक्ति का जो शोधित अहमर्थ है वही ब्रह्म है। यहाँ पर तत् और त्वम की वाच्यार्थ में एकता नहीं है, बल्कि लक्ष्यार्थ से एकता है। जीव त्वम का शोधित स्वरूप कूटस्थ साक्षी है तथा ईश्वर तत् का शोधित स्वरूप ब्रह्म है। हम्म यहाँ तक समझ में आया? <clears throat> तो त्वम पद का वाच्य क्या हुआ? जीव है तथा उसका शोधित स्वरूप क्या हुआ? साक्षी। तत्पदवाच्य ईश्वर है तथा उसका शोधित स्वरूप क्या है? ब्रह्म है। तो यहाँ क्या हुआ? तत्वमसि महावाक्य क्या बताता है? साक्षी और ब्रह्म की एकता बताता है तत्वमसि। हम्म और Vedant की भाषा में तत् और त्वम पदों का समन्वय भाग त्याग लक्षणा द्वारा मुख्य समानाधिकरण शैली से एक प्रदर्शित है, ऐसा कहा जाता है। अब देखो <clears throat> जीव और ईश्वर के मध्य क्या है? अच्छा, बीच है। जीव और ईश्वर के बीच में क्या है? जीव और जीव के मध्य में क्या है? जीव और जगत के मध्य में क्या है? जगत और जगत के मध्य में क्या है? जगत और ईश्वर के मध्य में क्या है? हैं? सबका एक ही उत्तर है, क्या है? अज्ञान, इग्नोरेंस, अधिष्ठान और प्रकाशक की एकता का अज्ञान। ये सारे भेद अज्ञान जन्य हैं, अज्ञान से निवृत्त हैं। जो लोग जीव जगत ईश्वर के भेद में कर्म या वासना को हे, को हेतु मानते हैं, वे धर्म और उपासना से मोक्ष मानते हैं, किंतु उनका मोक्ष नित्य नहीं हो सकता। वेदांती भेद भेद मात्र में केवल अज्ञान को ही हेतु मानते हैं, अतः वे ज्ञान से मोक्ष मानते हैं। निश्चय ही उनका मोक्ष नित्य है। शास्त्र में जीव ईश्वर का भेद और अभेद दोनों का वर्णन है और दोनों सप्रयोजन है। भेद में उपासना का विधान है, ठीक है, किसका विधान है? उपासना का, जिससे वासना का क्षय होता है और अंतःकरण में ज्ञान प्रवणता का उदय होता है। अभेद सत्य का उल्लेख मात्र है, वो तत्वज्ञान की पूर्णता है। अच्छा देखो, Vedant का साधन और फल क्या है? दोनों विलक्षण है।
धर्म क्या है? आदेश मूलक है। उपासना क्या है? श्रद्धा मूलक है। और Vedant प्रमाण मूलक है। <clears throat> धर्म में विधि की प्रधानता है, उपासना में प्रेम और आवृत्ति की प्रधानता है, और Vedant श्रुति में प्रतिपादित सिद्धांत में बुद्धि और या विचार की प्रधानता है। और Vedant का साधन है क्या? गुरुमुख से औपनिषद सिद्धांत का निश्चय श्रवण है। हम्म? श्रुत अर्थ में युक्ति, तर्क यानी लॉजिक तथा अन्य प्रमाण से शास्त्र की एक वाक्यार्थता निश्चय करना मनन है और महावाक्यों के श्रुत मत अर्थ में बुद्धि को प्रवाहित करना निदिध्यासन है। उत्तम जिज्ञासु जो होता है उसको श्रवण के द्वारा ही महावाक्य जन्य ब्रह्माकार वृत्ति का उदय हो जाता है, किंतु मध्यम और कनिष्ठ जिज्ञासु को मनन और निध्यासन भी करना पड़ता है। यही ब्रह्माकार वृत्ति अज्ञान का नाश करती है। Vedant में साधन पक्ष में यही साधन की सीमा है, यहीं तक है साधन की सीमा। देखो, धर्म का फल सुख है, वो स्वर्ग सुख भी हो सकता है ना, और अगली योनियों में भोग सुख, ये धर्म का सुख है। उपासना का फल है उपास्य की तदाकार वृत्ति तथा इष्ट का दर्शन। हम्म, सगुण साकार की उपासना का फल है साकार इष्ट का दर्शन, और सगुण निराकार की उपासना का फल है अंतर्यामी का मानस प्रत्यक्ष, जिसमें बुद्धि उसी के प्रति समर्पित हो जाएगी। लेकिन Vedant में ब्रह्म का मानस प्रत्यक्ष भी नहीं हो सकता, क्योंकि ब्रह्म क्या है? निर्गुण निराकार है। अतः Vedant में ब्रह्मात्मैक्य विषयक जो अविद्या है उसी की, उसकी निवृत्ति मात्र है, हम्म, ही अपेक्षित है। ये अविद्या निवृत्ति ही Vedant का फल है। अविद्या निवृत्ति के लिए ब्रह्माकार वृत्ति का उदय करना यही Vedant का साक्षात साधन है। लेकिन यहाँ पर एक सूक्ष्म बात है, ये समझना है क्या कि ये जो वृत्ति ज्ञान है, मतलब ब्रह्माकार वृत्ति, ये Vedant का फल नहीं है। हम्म? मोटे तौर पर कहा जाता है, लेकिन वैसे ये Vedant का फल नहीं है, क्योंकि ये वृत्ति ज्ञान अविद्या को निवृत्त करके स्वयं भी निवृत्त हो जाता है। अविद्या की निवृत्ति होकर स्वतः सिद्ध परमानंद स्वरूप नित्य प्राप्त, हम्म, क्या नित्य प्राप्त अपने आत्म स्वरूप में स्वतः सिद्ध स्वाभाविक अवस्थिति, यही Vedant का फल है, यही मोक्ष का स्वरूप है। ठीक है, अब इसके आगे अगला श्लोक हम अपने अगले वीडियो में बताएंगे। ठीक है, ओम शांति शांति शांति।